कक्षा छह, हिंदी व्याकरण, प्रकरण चार, संज्ञा। व्याकरण परिचय, संज्ञा। हम पढ़ चुके हैं कि वर्णों से शब्दों का निर्माण होता है और शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त होते हैं तो पद कहलाते हैं, तब उनका अर्थ वाक्य के अनुसार होता है। वाक्य में एक ही शब्द एक पद बनकर अनेक भूमिकाएँ निभाता है। वाक्य में आने के बाद जिन पदों का रूप बदलता है, उन्हें विकारी पद कहते हैं। संज्ञा व्याकरण का एक विकारी पद है। नीचे दिए गए वाक्यों को ध्यान से देखें। सुरेश कहाँ गया है? वह मेरी किताब है। नीचे मेरा घर है। क्रोध करना अच्छा नहीं है। इन वाक्यों में सुरेश, किताब, घर व क्रोध, व्यक्ति, वस्तु, स्थान व भाव के नाम को दिखाता है। अतः किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान व भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, समूहवाचक, द्रव्यवाचक। इस प्रकार संज्ञा पाँच प्रकार की होती हैं। इन्हें हम विस्तृत रूप में इस प्रकार देखेंगे। व्यक्तिवाचक संज्ञा, नीचे दिए गए वाक्यों को देखिए। मधु मेरी सहेली है। टॉमी मदन का कुत्ता है। मैसूर सुंदर शहर है। इन वाक्यों में मधु, टॉमी, मैसूर किसी व्यक्ति विशेष का प्रतीक है। यहाँ मधु एक लड़की, टॉमी एक कुत्ता, व मैसूर एक सुंदर शहर के बारे में बता रहे हैं। अतः जो शब्द किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान व भाव के नाम का बोध करता है, व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। इनके कुछ और भी उदाहरण हैं। विशेष व्यक्ति, मीराबाई, लक्ष्मीबाई। विशेष वस्तु, महाभारत, रामचरितमानस। विशेष स्थान, दिल्ली, भारत, लाल किला। जातिवाचक संज्ञा, किताब ले आओ, घोड़ा घास खाता है, मक्खी गंदगी फैलाती है। इन वाक्यों में प्रयुक्त किताब, घोड़ा व मक्खी एक ही जाति की वस्तु व प्राणियों का बोध करवाते हैं, इसीलिए ये जातिवाचक संज्ञाएँ हैं। अतः जो संज्ञा शब्द किसी प्राणी, स्थान व वस्तु की पूरी जाति का बोध करवाते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जातिवाचक संज्ञा के कुछ और उदाहरण हैं प्राणी, पक्षी, लड़के, युवराज, वस्तु, कुर्सी, गोलियाँ, स्थान, स्टेशन, बाग, घर। भाववाचक संज्ञा, दही में खटास है। बचपन सबसे अच्छा समय होता है। अच्छाई ही काम आती है, क्रोध करना गलत है। इन वाक्यों में खटास, अच्छाई, बचपन व क्रोध शब्द से हमें मन के भावों का पता चलता है, इसलिए ये भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं।
इन्हें हम छू, पकड़ या देख नहीं सकते। इन्हें केवल अनुभव किया जा सकता है। जो संज्ञा शब्द किसी के गुण, दोष, दशा, स्वभाव वे भाव को प्रकट करे, वे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। कुछ अन्य उदाहरण हैं भाव, आज़ादी, अहिंसा, सुख, गुण, साहस, शीतलता, अवस्था, बचपन, बुढ़ापा, क्रिया का व्यापार, चढ़ाई, उतराई। द्रव्यवाचक संज्ञा, एक लीटर दूध लाइए, सौ ग्राम लाल मिर्च, दो किलो चावल। इन वाक्यों में दूध, लाल मिर्च व चावल वैसे तो संज्ञा शब्द ही हैं, लेकिन इन्हें गिना नहीं जा सकता, केवल मापा या तोला जा सकता है। अतः जो शब्द किसी धातु, द्रव्य या पदार्थ का बोध करवाते हैं, जिन्हें नापा या तोला जाता है, गिना नहीं जाता, द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। कुछ अन्य उदाहरण हैं धातु, लोहा, सोना, चांदी, द्रव्य, दूध, पानी, घी, पदार्थ, चावल, शक्कर, नमक। समूहवाचक संज्ञा, बच्चों की टोली, भारतीय सेना, कागजों का ढेर। इन शब्दों में टोली, सेना, ढेर पूरे समूह का बोध करवाते हैं, इसीलिए ये शब्द समूहवाचक संज्ञा कहलाते हैं। एक ही जाति के प्राणी या पदार्थों के समूह का बोध करवाने वाले शब्दों को समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। कुछ अन्य उदाहरण हैं पुलिस, दल, कक्षा, गुट, पार्टी, टोली आदि। भाववाचक संज्ञा बनाना। भाववाचक संज्ञाएँ कई प्रकार से बनाई जाती हैं। यहाँ हम चार प्रकार से भाववाचक संज्ञा बनाना सीखेंगे। जातिवाचक संज्ञा में प्रत्यय लगाकर, जैसे लड़का, लड़कपन, मित्र, मित्रता, देव, देवत्व। सर्वनाम शब्दों में प्रत्यय लगाकर, जैसे अपना, अपनापन, निज, निजत्व, पराया, परायापन। विशेषण शब्द में प्रत्यय लगाकर, जैसे सुंदर, सुंदरता, मीठा, मिठास, ऊँचा, ऊंचाई। क्रिया शब्दों में प्रत्यय लगाकर, जैसे सजाना, सजावट, चिल्लाना, चिल्लाहट, पहनना, पहनाना। कुछ और शब्द व उनसे बनी भाववाचक संज्ञा नीचे दी गई हैं।